अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं इफ एल्स वाला, write a Python program to find maximum of three numbers, मतलब तीन नंबर्स में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है ये बताओ। तो आपको तो तीन नंबर एंटर करवाने पड़ेंगे तभी तो बता पाओगे। मतलब एक आउटपुट स्क्रीन अगर इमेजिन करोगे तो एंटर फर्स्ट नंबर यूजर करेगा, एंटर सेकेंड नंबर यूजर करेगा, एंटर थर्ड नंबर यूजर करेगा, और बाद में दिखेगा मैक्सिमम इज, जो भी नंबर होगा वो दिख जाएगा। सीधी बात है। अगर आप प्रोग्राम बनाने की कोशिश भी करते हो, अगर रुको दिखाता हूं आपको, इसको मैं क्या करता हूं, कमेंट दे दूं क्या, एक दो तीन ट्रिपल कोट्स लगाने पड़ते हैं, एक दो तीन ट्रिपल कोट्स लगा दिए। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे लिखता हूं सबसे पहले तो इनपुट। हाँ आ जाओ, तुम लोग लेट क्यों आते हो, कोई कहानी है क्या उसके पीछे? एंटर अब एंटर फर्स्ट नंबर यहाँ पे लिखा, और इसको मैं इंट नाम के फंक्शन के अंदर लिखना चाहता हूं, इसके लिए अंदर डाल दिया ताकि इंट में कन्वर्ट हो जाए, और मैं इसे रखवा देता हूं एक्स नाम की मेमोरी में। मतलब यूजर जो पहला नंबर एंटर करेगा उसे एक्स में रखवाया। उसके बाद इसको कॉपी कर लेता हूं और यहां लिखता हूं y second number z third number, बस यहां लिखना पड़ेगा। सेकेंड नंबर रखवा दो y नाम की मेमोरी में, थर्ड नंबर रखवा दो इस मेमोरी में, बस। अब आपको यहां लिखना पड़ेगा, तीन में से बड़ा पता करना है, तो आपको पता है x बड़ा कब माना जाएगा, जब वो y से भी और z से भी दोनों से बड़ा होगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ y से बड़ा हुआ तो x सबसे बड़ा, नहीं नहीं, z से भी चेक कर लेना। तो लिखना पड़ेगा इफ यदि, ये लाइन छोड़ने की जरूरत नहीं है, तो मैंने ऐसे ही अच्छा दिखने के लिए छोड़ा है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं। स्पेस कभी मत देना, कहां पे लिखते समय ऐसा स्पेस वगैरह कभी मत देना, ऐसे ही लिखना इफ यदि x, तुम लोग भी लेट हो गए, इतना लेट कैसे हो गए?
सर
अच्छा, क्योंकि मैंने वाइल लूप पढ़ा भी दिया है, अभी दूसरा पढ़ा रहा हूं, तो वाइल लूप आपको समझेगा ही नहीं ऐसा, ठीक है। आ, देखो इफ यदि x बड़ा है किससे, y से, एंड अब अगर c programming होती तो ऐसा लिखना पड़ता एंड, या उसके साथ साथ x यदि बड़ा है किससे, z से भी। लेकिन c programming थोड़ी सीख रहे हो, C plus plus थोड़ी सीख रहे हो, जावा थोड़ी सीख रहे हो, आप तो Python सीख रहे हो, इसीलिए इन्होंने एंड वर्ड यूज किया है यहाँ पे।
इसको लॉजिकल एंड यहाँ बोलते हैं। C C plus plus Java में डबल एंड परसेंट यूज करते हैं लॉजिकल एंड के लिए यहाँ पे ये। और ये यूज करना गलत नहीं है, लेकिन इसका मीनिंग अलग होता है। यहाँ पे होता है ये ऑपरेटर बीट वाइज ऑपरेटर है, इसका मीनिंग क्या है मैं बताता हूं आगे, लेकिन ये अलग है, इसका अलग यूज होता है। बीट्स पता हो आपको क्या होता है? मैं आपको एक बात बताता हूं, किसी भी नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट किया जा सकता है, आपको पता है। जैसे 55 है, उसको बाइनरी में 1 1 0 0 1 वगैरह में आप कन्वर्ट कर दोगे, तो वो जो नंबर्स होता है ना वो बीट होता है। जैसे 1 1 0 0 1 1, तो 6 बीट्स हो गए, 1 1 0 0 1 1, 6 बीट्स। अब ये जो 6 बीट है, पहले आपने नंबर को कन्वर्ट कराया बाइनरी में बीट्स में, फिर दूसरे नंबर को भी कन्वर्ट कराया बाइनरी में बीट्स में, उसके बीच में एडिशन कराई या मल्टीप्लिकेशन, जो रिजल्ट आया वापिस से उसको डेसिमल में कन्वर्ट कराया, ये उस एंड को, वो ये वाला एंड वहां काम आता है। बीट वाइज ऑपरेटर है, ये बीट्स के बीच में मल्टीप्लिकेशन करता है, और ये बीट वाइज और ऑपरेटर है, वो एंड था। और जो होता है ना एडिशन करता है, और एडिशन के लिए बनाया गया है, ये याद करना पड़ता है वैसे, और एडिशन के लिए एंड मल्टीप्लिकेशन के लिए, बीट्स के बीच में डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करेगा। अगर आपने लिख दिया 6, यहाँ पे, जैसे आप मैं बताता हूं, आपने लिख दिया 6 एंड, रुको दिखाता हूं, आइडियली ओपन करके दिखाता हूं, 6 एंड 7, आप बोलोगे ये तो 42 होना चाहिए, 6 हो रहा है। ये मल्टीप्लाई कैसे करता है पता है आपको? बीट्स के बीच में करता है। पहले 6 को कन्वर्ट किया जाएगा बाइनरी में, 7 को कन्वर्ट किया जाएगा बाइनरी में, फिर मल्टीप्लाई होगा, और जो रिजल्ट आएगा वो वापस से डेसिमल में आएगा। इसीलिए ऐसा है, 42 नहीं होगा क्योंकि ये बीट्स में करता है। आप बोलोगे 42 के लिए क्या है? वो स्टार है। ये ऑपरेटर अरिथमेटिक ऑपरेटर है, ये चलेगा, ये आपको वो दे देगा जो आप सोच रहे हो। वो आपको अरिथमेटिक ऑपरेटर नहीं, वो बीट वाइज ऑपरेटर है, बीट्स के बीच में मल्टीप्लाई करता है। आप बोलोगे दूसरा वाला एंड है क्या? हाँ, 6 एक और होता है, ये और क्या करता है पता? एडिशन 7। अब एडिशन करने पे यही आता है बीट्स के बीच में, करके भी दिखा दूंगा मैं आप लोगों को। तो इसके लिए ये ऐसी चीज है। हाँ, यहाँ पे आपको क्या यूज करना है? वर्ड यूज करना है, लॉजिकल एंड, नॉट भी होता है एक ऑपरेटर, ये और भी होता है। कलर से समझ गए होगे आप, वैसे ये कीवर्ड्स हैं। आप क्या बोल रहे हो, यदि एक्स बड़ा है वाई से, देखो हिंद, मतलब एकदम इंग्लिश लैंग्वेज कैसी होती है, यदि एक्स बड़ा है वाई से एंड एक्स बड़ा है जेड से भी, और मत लिखना, और लिखने से क्या होगा जानते हो, दोनों में से कोई एक भी बड़ा रहे तो एक्स बड़ा, नहीं ऐसा नहीं होता, दोनों होने चाहिए। इसीलिए और तो सही नहीं लग रहा हमें, एंड सही लग रहा है, तो यहाँ लिख सकते हो कोलन। ऐसा अगर है तो क्या करना है बताना है ना, फिर print x is greater. C programming की तरह यहाँ पे परसेंट डी परसेंट एफ भी होता है, बताता हूं उसको भी, पहले ये देख लो। अब आगे, ये तो x के लिए हो गया, अब बचा y के लिए, तो एलिफ लिखो, एलिफ या फिर यदि, अब मैंने बोला एलिफ आया, इफ अगर आ गया आपको कंडीशन लिखनी पड़ती है, या फिर यदि y बड़ा है x से एंड y बड़ा है z से भी, तो y is greater. देखो प्रोग्राम बनते कैसे हैं, y is, एकदम आसान भाषा है आपको समझने के लिए, मतलब ऑफलाइन में भी आप ये चीज नहीं सीख पाओगे जो लोग ऑनलाइन ये चीज सीख लेंगे, सेम टू सेम, कोई ऐसा अलग नहीं होता, और ऑनलाइन भी उतने अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहा हूं मैं। एलिफ z बड़ा होगा यदि x से भी एंड z बड़ा होगा किससे, y से भी, दोनों से, तो बोल दो प्रिंट z is greater, बस प्रोग्राम खत्म। इसको चलाएंगे, देखते हैं क्या इशू आता है। F5 दबा चुका हूं मैं, एंटर फर्स्ट नंबर, पहला नंबर है 55, दूसरा नंबर है 33, तीसरा नंबर है 77, 77 इज ग्रेटर आ रहा है। हो गया, कुछ अलग थोड़ी किया। देखोगे तो एक इंग्लिश लैंग्वेज जैसा ही दिखाई दे रहा है पूरा। अब आप बोलोगे नहीं मुझे c language में अगर ये करना है तो टफ हो जाएगा। अच्छा मुझे बताओ, यही चीज है ना। अब आपको दिखाता हूँ c language में सेम प्रोग्राम, जैसे जिसको c language नहीं आती, यहाँ लिखो मेन, मेन से आपका प्रोग्राम शुरू होता है, curly bracket start, curly bracket close. पहली लाइन आपने लिखी एंटर फर्स्ट नंबर, तो वहां लिखना पड़ता है c language में प्रिंटफ, लिख देता हूं एंटर फर्स्ट नंबर। ये मैसेज पढ़ के यूजर एक नंबर एंटर करने की कोशिश करेगा, वो कोशिश कर पाए इसीलिए स्कैनएफ जरूर लिखना। हेलो लिखो, हेलो प्रिंट कराओ या एंटर फर्स्ट नंबर प्रिंट कराओ, बात एक ही है। इसका ये मतलब नहीं कि यूजर भी एंटर करवा पाएगा। लिखने को तो एंटर 1000 नंबर्स भी लिख सकते थे, तो क्या वो 1000 नंबर्स एंटर करने लग जाता क्या? जब तक आप स्कैनएफ नहीं लिखते यूजर लिख ही नहीं पाएगा। इनका काम अच्छा है, एक ही लाइन में सब हो जाता है, यूजर को एंटर करने का मौका भी मिल जाता है, एक्स में भी चला जाता है सब। लेकिन c language में स्कैनएफ लिखना पड़ेगा। यूजर क्या एंटर करवाना चाहता है, नंबर, इसलिए परसेंट डी लिखो ताकि वो नंबर्स एंटर करवाए तो ये परसेंट डी स्कैन करा पाए, कॉमा।
उसके बाद उसे रखवा दो एक्स नाम की, यहाँ मेमोरी का नाम क्या है, एक्स ना, एक्स में रखवा दो, एंड परसेंट लगाना पड़ता है। लेकिन आपने एक्स नाम की मेमोरी बनाई नहीं है, हाँ अभी याद आया अभी बना लेता हूँ, पहले नहीं याद आया था तो नहीं बना रहा था, जब याद आया तब बना लिया। मेमोरी बाद में मत बनवा बनाना, यूज पहले करोगे बाद में बनाओगे, ऐसे होता है क्या? पहले खाना खाओगे फिर बनाओगे, ऐसा तो होता नहीं, पहले बनाओगे फिर खाओगे। वैसे ही मेमोरी पहले बनाओगे उसके बाद ही उसको यूज करोगे, पहले कैसे बाद में कैसे, इसीलिए लाइन यहाँ लिखने का कोई मतलब ही नहीं है। उसके बाद अब अगला enter second number, same to same printf, enter second number, और यहाँ पे आप लिखोगे जैसे ही, और फिर स्कैनएफ, ताकि यूजर दूसरा नंबर भी एंटर करवा पाए, नहीं तो नहीं करवा पाएगा। वाई, फिर वाई नाम की मेमोरी भी बनानी पड़ेगी, बनाया, फिर से printf, enter third number, scanf, और इसे जेड में रखवा लिया। आप बोलोगे जेड नाम की मेमोरी भी बनानी पड़ेगी, हाँ बना लिया। फिर यही चीज है, ये देखो, ये इफ यदि ब्रैकेट लगाना पड़ता है, एक्स बड़ा है वाई से या एंड उसके साथ साथ एक्स बड़ा है जेड से भी, तो क्या करना है, तो बोलना है print x is greater, printf और परसेंट डी इज ग्रेटर, इस परसेंट डी की जगह दिखना चाहिए जो भी एक्स में होगा। फिर एल्स इफ या फिर यदि, कौन से अगले लेक्चर के लिए आए हो या इसी के लिए? इसी के लिए आए हो। फिर उसके बाद, क्योंकि अगली भी बैच है मेरी एक, y यदि बड़ा है x से और एंड y बड़ा है z से भी, तो ये और लास्ट में एल्स। देखा जाए ना ये भी वैसा ही है, देख लॉजिक एक ही होता है किसी भी लैंग्वेज का। आप मुझे बताओ, मैं आपसे बोलूं मुझे यहाँ से एक जगह जाना है, जैसे मुंबई जाना है यहाँ से, तो कैसे जाऊंगा? तो आप बोलोगे यहाँ से आपको पैदल जाना पड़ेगा सीबीएस तक, सीबीएस या फिर मुंबई नाका, वहां से जाना पड़ेगा, वहां से बस पकड़नी पड़ेगी। कोई बोलेगा आप रिक्शे से जा सकते हो यहाँ से वहां तक। मतलब हर एक का जवाब अलग हो सकता है, मतलब हर एक का लॉजिक अलग हो सकता है। हाँ, लेकिन जो बोल रहा है वो एक ही बोलेगा। मतलब लैंग्वेज कोई भी हो, जैसे उसने मुझे जवाब हिंदी लैंग्वेज में दे दिया या मराठी लैंग्वेज में मुझसे बोला, मैं समझ चुका हूं उसने क्या बोला मुझे। लैंग्वेज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लॉजिक। हाँ, अगर उसने किसी और लैंग्वेज में बोला होता, एक मराठी में भी बोला, एक ने हिंदी में बोला, एक ने इंग्लिश में बोला, मुझे तीनों लैंग्वेजेस आती है, तो मेरे लिए तो लॉजिक मैटर करता है, बता क्या रहा है वो।
उसकी भाषा बदलने से लॉजिक भी बदल जाएगा ऐसा थोड़ी होता है, जाना तो वही है। भाषा बदलेगा तो मैं यूके नहीं चला जाने वाला हूँ, जाना वही है मुझे। तो ये चीज है, आपको ये समझना है कि लैंग्वेजेस कितनी भी आप सीखते हो बहुत फर्क नहीं पड़ने वाला उससे। आपको लॉजिक पे काम करना चाहिए जितना हो सके लॉजिक्स के ऊपर, क्योंकि कोई भी कंपनी यही चाहती है कि आपका लॉजिक स्ट्रांग हो। मतलब आपकी जो एबिलिटी है सोचने की वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, ताकि आप हमारे यहाँ पे जो अच्छे अच्छे एल्गोरिदम्स बना पाओ। कि अभी आजकल आप देखते हो यूट्यूब पे भी जो वीडियो पसंद आया, जिसका ऑडियंस रिटेंशन अच्छा रहा, यूट्यूब उसे प्रमोट करता है, दूसरों तक पहुंचाता है। मतलब जो लोग किसी वीडियो को अ, एक मिनट का वीडियो है तो लगभग पचास सेकंड देखते हैं, पैंतालीस सेकंड देखते हैं, तो अच्छा माना जाता है कि इतनी देर तक अगर ऑडियंस रुकी हुई है तो शायद ये अच्छा कंटेंट है, वो और लोगों को दिखाएगा। हाँ, उसके साथ साथ किसी ने लाइक भी कर दिया तो एल्गोरिदम अपने आप ये समझ जाता है, अरे ये वीडियो इसको पसंद भी आ रहा है, किसी और को दिखा के देखते हैं क्या उसको भी पसंद आता है। नहीं, इसने लाइक नहीं किया, मतलब बहुत ज्यादा फैलाने जैसा वीडियो नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसने पूरा देखा, तो और लोगों को दिखाया जाएगा। ये वो सी एल्गोरिदम है, पूरा बना हुआ है वैसा। कमेंट भी आ गई, अब तो और अच्छा है फिर तो। मतलब लोग कमेंट भी, इंटरेक्शन कितना ज्यादा हो रहा है उस वीडियो के साथ, तो लोग उसे और शेयर, फिर लोग भी शेयर कर रहे हैं खुद से, यूट्यूब भी प्रमोट कर रहा है उसे, तो वो जल्दी जल्दी फिर सब जगह फैल जाता है। जैसे कोई न्यूज़ आप देखते हो कभी कभी कितने जल्दी अ, फैल जाती है हर जगह की, व्हाट्सएप से लेके फिर हर जगह पहुँच जाती है और पूरे दिन भर के अंदर पूरे इंडिया में पहुँच जाती है। अगर आपसे शुरू हुई है वो न्यूज़, अगर ऐसी है कि जो सब शेयर करेंगे और सब देखेंगे, तो वो मुझे लगता है एक दिन के अंदर पूरे इंडिया में चली जाएगी। ऐसे होता है वो। तो जनरली ये सारी चीजें इसके ऊपर डिपेंडेंट है, एल्गोरिदम्स। ये शेयर करना अलग चीज हो गई, यूट्यूब जो काम कर रहा है, इंस्टाग्राम जो काम कर रहा है, जो कंटेंट अच्छा है उसको, तो वो एल्गोरिदम बनाने वाले वहाँ बैठे हुए हैं, वो अपने तरीके से एल्गोरिदम्स को बनाते हैं। सिर्फ एक एल्गोरिदम नहीं, ऐसे कई एल्गोरिदम्स सिचुएशन के हिसाब से। कोई और भी बोल सकता है कि मुझे ऐसा डेटा चाहिए जो इस शहर में रहते हैं, उनका मोबाइल नंबर मेरे पास आ जाए, या फिर वो क्या बात, कुछ भी कैसा भी टाइप का। अब आपकी पसंद के हिसाब से यूट्यूब आपको कंटेंट भी देने लगा है। सिर्फ यूट्यूब नहीं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं। आप अगर नेटफ्लिक्स यूज करते हो तो आप देखोगे कि आप जिस तरह की मूवीज देख रहे हो उससे रिलेटेड मूवीज वो आपको देगा।
वो जनरली ये नहीं देख रहा है कि उस मूवी का कंटेंट जनरली क्या होता है, ये जो वीडियो होता है ना, ये इंटरनली पूरा बाइनरी सिस्टम है, बाइनरी फॉर्मेट में है। मतलब अगर आपको आकाश दिखाया जा रही जा रहा है या फिर धरती दिखाई जा रही, जमीन दिख रही है, तो उसका एक बाइनरी कोड है, वन जीरो वन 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 कुछ तो होगा। फिर अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट जा रहा है उसका भी एक बाइनरी कोड होगा, दूसरा ऑब्जेक्ट जा रहा है उसका भी बाइनरी कोड होगा, ऐसे। तो वो जो बाइनरी कोड्स है, चलो आकाश का एक बाइनरी कोड है, तो ये प्रूफ हो रहा है कि आप इससे रिलेटेड चीजें आप देख रहे हो। तो फिर ऐसा बाइनरी कोड किस वीडियो में है जिसमें आकाश दिखाया जा रहा है? जैसे कोई ग्रेविटी मूवी हो गई या फिर और भी मूवीज है जो आ, मार्स के ऊपर, या फिर आप देखते हो कि पृथ्वी के बाहर की बहुत सारी पिक्चर है ऐसी जो मून के ऊपर बनाई गई है ऐसे। तो अगर आप वो क्लिक करोगे तो उससे रिलेटेड ही आपको दिखाया जाएगा फिर कंटेंट। ऐसा नहीं कि उसने सारी पिक्चर देख ली है, लेकिन उसका अल्गोरिदम ही वैसा बना हुआ है। यूट्यूब पे भी वैसा ही है, जैसा कंटेंट आप सर्च करोगे उससे रिलेटेड किसी और का दिखाई देगा सजेशन में, फिर उससे रिलेटेड किसी और का। आप Python ज्यादा सर्च करोगे तो Python के दिखने लग जाएंगे आपको। ऐसा होता है जनरली। तो ये अल्गोरिदम है, ये बने कैसे, ये बनाया गया है लोगों के द्वारा। तो अल्गोरिदम आपका अच्छा होना चाहिए, इसलिए मैं बोल रहा हूँ अल्गोरिदम मतलब आप अपने जैसे data structures and algorithm subject है, इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है, लेकिन सबसे कम प्रायोरिटी आप उस सब्जेक्ट को देते हो जो computer sience वाले स्टूडेंट्स हैं, बहुत लाइटली लेते हैं। वो ऐसा है कि वहां पे आपको लॉजिक लगाना है कि ये नंबर सॉर्ट कैसे करेंगे, ये सर्च कैसे करेंगे। तो उसको एक बोलता है कि सॉर्टिंग ऐसे करेंगे। हाँ, किसी भी भाषा का यूज कर लो, c language को यूज करके सॉर्ट करके दिखाओ ये नंबर, सी प्लस प्लस या Python यूज करके सॉर्ट करके दिखाओ, हो गया। तो डेटा स्ट्रक्चर यूजिंग सी रहे क्या फर्क पड़ता है, data structure using C plus plus रहे, डेटा स्ट्रक्चर यूजिंग Python रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता। डेटा को मैनेज करना है यूजिंग कोई भी भाषा। मैं आपको बोलूं डिबेट करना है किसी के साथ आपको, और आपको एक लैंग्वेज बहुत अच्छे से आती है, लेकिन फिर भी आप डिबेट नहीं कर पाओगे अगर आपको टॉपिक के बारे में नॉलेज नहीं है तो। नॉलेज अलग चीज हो गई और किसी भाषा लैंग्वेज का आना अलग चीज हो गई। जैसे अपनी लैंग्वेजेस है वैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है, कंप्यूटर की दुनिया की लैंग्वेजेस और ह्यूमन वाली लैंग्वेजेस आप तो जानते ही हो, आप बात करते हो। अब एक आदमी को आपने एक प्रोग्राम बनाया है c language में, एक आदमी दूसरे कंट्री में है, उसको आती है Python लैंग्वेज, आपका प्रोग्राम उसको शायद ना समझ में आए, लेकिन आप अल्गोरिदम बता दो इंग्लिश लैंग्वेज में कि अ, सबसे पहले ऐसा करो, फिर दो मेमोरी बनाओ, दो मेमोरी के अंदर डेटा रखो, फिर एडिशन कराओ, प्रिंट कराओ, फिर वो किसी भी लैंग्वेज में कर सकता है। ये उसको भेज दो। अल्गोरिदम एक सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज होती है, वो सामने वाले को भेज दो, वो अपनी भाषा में प्रोग्राम बना लेगा। तो एल्गोरिदम इसीलिए यूज किया जाता है कंपनीज में कि वो एल्गोरिदम को देख के जनरली लॉजिक बनाया जा सकता है। लॉजिक है वो। आपको कोई प्रोग्राम नहीं आ रहा है, बहुत देर से ट्राई कर रहे हो, फिर आपको मैं एक लॉजिक बता दूं, अरे दो नंबर ऐड करो ना, इसके बाद इसको प्रिंट कराओ ना, तो आपके दिमाग हाँ हाँ हाँ, फिर आप करोगे आगे। तो वो लॉजिक, तो लॉजिक पे ही काम करो, बाकी लैंग्वेजेस मैटर नहीं करती कितनी लैंग्वेजेस आती है। आप सिर्फ।